गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं प्रोफेसर रोहित कुमार आज आप लोगों के साथ लाइट इमिटिंग डायोड टॉपिक पे डिस्कस करने जा रहा हूँ। लाइट इमिटिंग डायोड का शॉर्ट फॉर्म है LED। LED डिवाइसेस से आप बहुत भली भांति परिचित होंगे, इसका यूज आप लोग बहुत ज़्यादा किए होंगे, चाहे आपके घर के बल्ब में हो, चाहे आपके घर के रिमोट कंट्रोल में हो, या चाहे आपके घर के टीवी स्क्रीन में हो, चाहे आपके घर में शादी हो या दिवाली हो उसमें सजाने के रूप में, चाहे आपके घर में कार या बाइक हो उसमें भी LED लाइट का यूज होता है। तो ये एक ऐसा टॉपिक है जिसका आप बहुत ज़्यादा यूज़ किए हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे LED का क्या होता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या, क्या होता है, ये लाइट कैसे इमिट करता है, इसके भी आई करेक्टरिस्टिक जानेंगे और इसका एप्लीकेशन के बारे में जानेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं लाइट इमिटिंग डायोड। तो लाइट इमिटिंग डायोड का प्रिंसिपल है इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंस। इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंस क्या मतलब क्या होता है कि अभी किसी मटेरियल में, मटेरियल मतलब हुआ सेमीकंडक्टर मटेरियल में, अगर इलेक्ट्रिक करंट या इलेक्ट्रिक फील्ड पास करेगा तो वो लाइट इमिट करेगा। यही इसका प्रिंसिपल है कि किसी एक सेमीकंडक्टर मटेरियल में अगर उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड या इलेक्ट्रिक करंट पास करेगा तो वो क्या इमिट करेगा, लाइट। ये आपका LED है, डिफरेंट डिफरेंट कलर का आप LED जो देखे होंगे, ठीक है। अब है जो मटेरियल यूज होता है, मेनली जो यूज होता है गैलियम आर्सेनाइड, जिसको डिनोट करते हैं जी ए ए एस, ठीक है, गैलियम आर्सेनाइड। इसका एनर्जी गैप होता है 1.43 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। एनर्जी गैप समझ रहे होंगे आप, कंडक्शन और वैलेंस बैंड का बीच का गैप, उसको क्या बोलते हैं, 1.43 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। मतलब इतना एनर्जी चाहिए ताकि वो बॉन्ड मतलब आपका इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है LED लाइट तभी इमिट करेगा जब प्रॉपरली एक्साइटेड या बायस्ड होगा। बायस्ड का मतलब है क्या, फॉरवर्ड होगा या रिवर्स होगा। तो जो हमारा LED वर्क करता है वो फॉरवर्ड बायस में करता है। आप इससे पिछला लेक्चर में आपने देखा था ऑप्टिकल डायोड का एक टाइप था फोटो डायोड, तो उसमें आपने देखा था कि वो रिवर्स बायस में काम करता है। ये भी एक तरह का ऑप्टिकल डायोड है और ये LED फॉरवर्ड बायस में ही काम करता है, रिवर्स बायस में एज ए नॉर्मल डायोड की तरह काम करेगा। ये बोला नेक्स्ट पॉइंट कि ये बनता है डायरेक्ट बैंड गैप सेमीकंडक्टर से। और आपने सेमीकंडक्टर लेक्चर देखा होगा तो आपको बताया गया था कि दो तरह का सेमीकंडक्टर होता है, एक डायरेक्ट डायरेक्ट बैंड गैप और एक इनडायरेक्ट बैंड गैप। ये हुआ आपका कंडक्शन बैंड, ये हुआ आपका वैलेंस बैंड। अब इलेक्ट्रॉन्स रिकम्बाइन होने के लिए होल से वैलेंस बैंड में आएगा, तो ये या तो वो डायरेक्ट आएगा या तो वो बीच में किसी एटम से कोलोजन करते हुए आएगा। जब डायरेक्ट आएगा तो उसको हम बोलेंगे डायरेक्ट बैंड के सेमीकंडक्टर, और जब डायरेक्ट आता है तो वो लाइट एनर्जी रिलीज करता है जब रिकम्बाइन होता है, और जब इन बिटवीन इंटरमीडिएट स्टेट से टकरा कर आएगा तो वो हीट रिलीज करेगा। तो अब क्या है, ये डायरेक्ट आ तो रहा है, लेकिन क्या है, कुछ इलेक्ट्रॉन, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन डायरेक्ट आएगा, लेकिन कुछ इलेक्ट्रॉन इंटरमीडिएट स्टेट में टकरा कर आएगा, तो वो कुछ इलेक्ट्रॉन क्या होगा, आपको हीट भी रिलीज करेगा। ठीक है, तो वही बोल रहा है कि ये डायरेक्ट बैंड गैप सेमीकंडक्टर में यूज होता है इसमें मटेरियल, क्यों, क्योंकि हमको लाइट चाहिए। ठीक है, और बोलता है कि ये लाइट क्यों रिलीज करता है, क्योंकि लार्ज नंबर ऑफ रिकम्बिनेशन होता है जंक्शन पे। अभी हम आपको बताएँ कि वो कंडक्शन बैंड से इलेक्ट्रॉन वैलेंस बनाएगा रिकम्बाइन होने के, रिकम्बिनेशन होगा उसी में लाइट रिलीज करता है। ठीक है, इसलिए direct band gap semiconductor material का यूज होता है। अब जो लाइट रिलीज होता है वो दो तरह का हो सकता है, विजिबल लाइट जिसको आप देख सकते हैं, चाहे वो red, blue, green, yellow, amber, orange कुछ भी हो, और दूसरा होता है Infra-red लाइट जिसको हम देख नहीं सकते हैं, जैसे आपका रिमोट कंट्रोल में जो आप टीवी ऑपरेट करते हैं तो रिमोट कंट्रोल में LED होता है, वो लाइट इमिट करता है, कौन सा, Infra-red लाइट जिसको हम देख नहीं पाते हैं। तो Infra-red लाइट किसके द्वारा, जो Infra-red लाइट का बता रहे हैं क्या है, वो रिमोट कंट्रोल में यूज होता है। तो दो तरह का लाइट होता है, इंफ्रारेड और विजिबल। इंफ्रारेड का हम रिमोट कंट्रोल में यूज करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, जो विजिबल लाइट भी होता है वो क्या क्या हो सकता है, red, orange, green, white, amber और ऑरेंज। ठीक है, इस तरह का लाइट, इतना तरह का लाइट पॉसिबल है। ठीक है, अब हम जानेंगे कि ये जो लाइट डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का रिलीज कर रहा है, वो कलर जो डिफरेंट डिफरेंट है वो किस पे डिपेंड करता है कि कौन कब से इंफ्रारेड करेगा, कब रेड करेगा, कब येलो करेगा, कब ग्रीन करेगा, ये किस पे डिपेंड करता है। तो ये डिपेंड करता है तीन मेन फैक्टर पे। पहला है वेवलेंथ, वेवलेंथ को आप बोल रहे हैं या फ्रीक्वेंसी ऑफ इमिटेड लाइट। तो अगर lambda equal to one by one point two four by E G है, एफ इक्वल टू क्या होगा, सी बाय लैम्डा। तो लैम्डा अगर लैम्डा का एक वैल्यू के लिए वो कलर्ड लाइट इमिट करेगा और एक कुछ वैल्यू के लिए वो Infra-red लाइट इमिट करेगा। वो हम आगे देखेंगे किस वैल्यू के लिए इंफ्रारेड करता है और कब हम आपको कलर एमिट करेगा। तो वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड किया। ठीक है, लैम्डा का ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना, one point two four by E G, E G क्या है, एनर्जी। दूसरा टाइप्स ऑफ डोपेंट, मतलब आप सेमीकंडक्टर यूज कर रहे हैं तो उसमें कौन सा इम्प्योरिटी ऐड किए हैं। दूसरा कंसंट्रेशन, इम्प्योरिटी ऐड किए हैं तो कितना कंसंट्रेशन में यूज किए हैं। ठीक है, हाईली डॉप्ड पढ़े थे आप लोग, highly doped, lightly doped, moderately doped, तो कितना किस कंडीशन में यूज किया है। या कुछ एग्जांपल दिया है कि गैलियम आर्सेनाइड इंफ्रारेड रिलीज करता है, गैलियम आर्सेनाइड फॉस्फाइड ऑरेंज या येलो कलर और येलो, येलो कलर रिलीज करता है, गैलियम फॉस्फाइड रेड या ग्रीन कलर रिलीज करता है। ठीक है, नेक्स्ट मूव करते हैं। अब क्या है, जब एक बार जब बन रहा होगा उसी समय डिसाइड होता है कि आपको इस LED से कौन सा कलर डिसाइड निकलवाना है। आपको रेड चाहिए कलर, येलो चाहिए। जब एक बार बन गया उसमें कलर फिर चेंज नहीं हो सकता। वही बोलता change in colour is not possible after designing of LED. ठीक है, LED जब डिजाइन हो जाएगा उसमें चेंज ऑफ इन कलर नहीं होगा। अब IF जानते हैं फॉरवर्ड बायस में तो एक फॉरवर्ड करंट फ्लो करता है जिसको हम IF करते हैं। तो IF क्या है, जीरो से बीस मिली एम्पेयर तक जाए। तो LED में जब IF zero से बीस मिली एम्पेयर तक जाएगा तो मतलब धीरे धीरे बढ़ेगा तो वो उसका ब्राइट बढ़ेगा, मतलब धीरे जीरो पे अगर सपोज बंद है, वन पे धीरे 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 ब्राइटनेस बढ़ता जाएगा और सबसे बीस बीस तक। और बीस पे जो है सबसे ज़्यादा इंटेंसिटी देगा, सबसे ज़्यादा ब्राइटनेस तभी होगा, सबसे ज़्यादा लाइट तब कब देगा? बीस मिली एम्पेयर पे। अब क्या है, बीस मिली एम्पेयर पे जैसे बढ़ाएँगे तो क्या होगा, बीस मिली एम्पेयर पे जैसे बढ़ाएँगे तो उसमें क्या है, धीरे धीरे जंक्शन पे हीट बढ़ना चलेगा। और जैसे जैसे हीट बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, LED हीट हो जाएगा। LED हीट बढ़ेगा तो हमारा ये डल लाइट प्रोड्यूस करने लगेगा, उसका लाइट डल हो जाएगा, वो ब्राइटनेस नहीं मिलेगा। मतलब क्या बोल रहा है कि जीरो से 20 तक वो अपना ब्राइटनेस इंक्रीज करेगा, जैसे जैसे करंट बढ़ेगा। 20 पे वो मैक्सिमम इंटेंसिटी देगा, सबसे ज़्यादा ब्राइट होगा। जैसे 20 से ज़्यादा होगा जंक्शन हीटेड होगा, जिसके कारण LED भी हीटेड होगा, और उसके बाद वो डल लाइट प्रोड्यूस करना शुरू करेगा। ठीक है, I think clear होगा। अब नेक्स्ट में जाएँगे, LED का वर्किंग में जानेंगे। LED का वर्किंग हम यहाँ से समझेंगे। LED का वर्किंग में पहले क्या है, हम बताए फॉरवर्ड बायस है, पी टाइप को पॉजिटिव टर्मिनल, एन टाइप को निगेटिव टर्मिनल, मतलब फॉरवर्ड बायस हम कर दिए। ठीक है, अब क्या इधर होल्स फ्लो करेगा, इधर इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेगा। यहाँ already N type electron density ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन इधर मूव करेगा और होल्स इधर मूव करेगा। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत। अब क्या है, जब ये मूव करेगा तो ये जंक्शन है, क्योंकि फॉरवर्ड बायस है तो जंक्शन छोटा होगा, तो ये जंक्शन पे क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन और ये होल रिकम्बाइन करेगा, और जब रिकम्बाइन करेगा तो क्या लाइट रिलीज करेगा। तो अब क्या फॉरवर्ड बायस जंक्शन छोटा है तो बायसिंग हम जब किए हैं तो ये होगा कि ये धीरे धीरे लाइट ज़्यादा इधर इधर इलेक्ट्रॉन मूव कर जाएगा और इधर रिकम्बिनेशन के बावजूद भी कुछ इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर जाएगा और कुछ होल्स इधर आ जाएगा। तो अब क्या है, मैक्सिमम जो रिकम्बिनेशन होगा हमको जंक्शन पर होगा, लेकिन कुछ रिकम्बिनेशन हमको इधर पी टाइप सेमीकंडक्टर में होगा इलेक्ट्रॉन के आने के कारण, और एन टाइप में होगा होल्स के आने के कारण। तो हमको जंक्शन पे तो होगा, साथ साथ हमको जो रिकॉम्बिनेशन होगा स्मॉल अमाउंट ऑफ किसमें होगा, सेमीकंडक्टर के अंदर भी होगा, और उसके कारण हमको लाइट रिलीज होगा। ठीक है, तो इसी को पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बोला कि फॉरवर्ड बायस किया गया, जिसके कारण एन साइड से फ्री इलेक्ट्रॉन पी में जाना चाहेगा और पी साइड से एन में जाना चाहेगा, एन टाइप सेमीकंडक्टर में पी टाइप सेमीकंडक्टर जाना चाहेगा। ठीक है, जब वो मूव करना पड़ेगा तो जंक्शन में क्या होगा, फ्री इलेक्ट्रॉन्स कंबाइन करेगा होल्स को। अब ये नेक्स्ट पॉइंट बोला कि फॉरवर्ड बायस है तो डिप्लेशन रीजन कम है, तो जिसके कारण कुछ कंबाइन करेगा लेकिन कुछ कुछ क्या होगा, क्रॉस कर जाएगा। हमको क्या है, एन एन वाला पी के तरफ क्रॉस कर जाएगा, पी वाला एन के तरफ होल्स को एन टाइप चला जाएगा। ठीक है, अब जो पी क्या बोला, the charge carriers from P side N side will cross the P N junction before they मतलब रिकम्बिनेशन होने से पहले क्रॉस कर जाएगा, और कुछ तो रिकम्बिनेशन का कुछ पहले क्रॉस कर जाएगा, रिकम्बिनेशन हो नहीं पाएगा। तो रिकम्बिनेशन कहाँ कहाँ डिप्लेशन में भी प्लेस हो रहा है और पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर में हो गया। और जब भी रिकम्बिनेशन होगा तो क्या हमको लाइट एनर्जी रिलीज होगा। तो हम लास्ट टाइम में देखे थे फोटो डायोड क्या था कि फोटो एनर्जी उस पर पड़ता है और वो करंट देता है। अब इसमें क्या है, करंट जा रहा है तो लाइट निकलेगा, तो ये निकलने का सिंबल है, तो ये सिंबल इसमें यूज होता है LED में। वही फोटो डायोड में क्या है, ये उल्टा एरो हो जाएगा। ठीक है, सिंबल क्लियर होगा। अब हम नेक्स्ट इसको हम देख चुके हैं कि कैसे ये वर्किंग करता है, आई होप क्लियर होगा। अब हम नेक्स्ट चलेंगे Infra-red लाइट emitting diode, जिसको I L E D कहते हैं, मतलब वैसा LED जो Infra-red लाइट इमिट करता है, ठीक है। तो ये स्पेशल टाइप ऑफ डायोड है या पर्पस LED है जो इंफ्रारेड सिग्नल इमिट करता है। आपको पता है ये कहाँ यूज होता है, आपको रिमोट कंट्रोल में। तो अब हम क्या है, LED तभी इंफ्रारेड करेगा जब ये लैम्डा क्या पॉइंट सेवन सिक्स माइक्रोमीटर से ज़्यादा होगा। तो यानी lambda less than point seven six micrometer के अराउंड का जो होगा वो आपको विजिबल लाइट रिलीज करता है, और जो greater than point six seven micrometer होगा वो क्या करता है, इंफ्रारेड लाइट है। अब लैम्डा कैसे कैलकुलेट करते हैं आपको बता चुके हैं, लैम्डा इक्वल टू क्या था, one point two four by G. ये LED है आपको इंफ्रारेड। अब इसे आप देख सकते हैं कि दो होगा, एक जो बड़ा होगा और एक छोटा होगा। जो बड़ा होगा वो होता है एनोड, जिसको पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे, और जो छोटा होता है वो होता है कैथो-, कैथोड, जो इसको स्मॉल मतलब निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे, ठीक है। अब I L E D work कैसे करता है, I L E D में क्या होता है, दो पोर्शन होता है, एक होता है ट्रांसमीटर और एक होता है हमारा रिसीवर सर्किट। ये I L E D में I L E D हुआ ट्रांसमीटर और फोटो डायोड हुआ हमारा रिसीवर। तो इसीलिए जब एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर होता है, इस सबको ये पूरा डिवाइस को बोलते हैं फोटो कपलर या ऑप्टो कपलर। फोटो कपलर या ऑप्टो कपलर का क्या मतलब हुआ कि ये इलेक्ट्रिकली आइसोलेटेड होता है। मतलब एक एग्जांपल ले, आपका टीवी और आपका रिमोट क्या इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड है, कोई वायर उससे कनेक्टेड है? नहीं है, लेकिन क्या है दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है, आप इससे यूज करते हैं तो वहाँ ऑपरेट होता है। तो इलेक्ट्रिकली तो आइसोलेटेड है, लेकिन ऑप्टिकली वो लोग कपल्ड है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ। तो क्या है I L E D क्या होता है, ट्रांसमीटर की तरह यूज करेगा और फोटो डायोड क्या होगा, रिसीवर की तरह का। ये यहाँ से ट्रांसमिट करेगा सिग्नल। तो दो तरह का हो सकता है, एक होता है डायरेक्ट इंसिडेंस और एक होगा इनडायरेक्ट इंसिडेंस। उसके बारे में जानेंगे कि जो इंसिडेंस है ट्रांसमिशन के बाद दो तरह का होता है। डायरेक्ट इंसिडेंस में क्या हुआ कि LED ट्रांसमिट किया और यहाँ फोटो डायोड रिसीव कर दिया, इसके बीच में कोई मीडियम नहीं, मतलब कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, तो उसको बोलते हैं डायरेक्ट इंसिडेंस। इनडायरेक्ट इंसिडेंस क्या कब कहेंगे, जैसे इस लास्ट वाला केस है, ये क्या है, इसके बीच में एक हमारा रिफ्लेक्ट, यहाँ से टकरा कर रिफ्लेक्ट होकर तब हमको रिसीव हो रहा है, इसलिए इसको क्या कहेंगे इनडायरेक्ट, ये डायरेक्ट इंसिडेंस नहीं है। तो क्या है, एक हमको ओपेक ऑब्जेक्ट मिल रहा है जिसके कारण वो हिट करके LED का सिग्नल हिट करके ओपेक सरफेस को रिफ्लेक्ट हो रहा है और हमको फोटो डायोड रिसीव कर रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, इनडायरेक्ट इंसिडेंस। अब हम जानेंगे इसका वी आई कैरेक्टरिस्टिक, इसका हम देख लिए LED का सिंबल, ये भी वही सिंबल है, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम इसका वी आई कैरेक्टरिस्टिक के बारे में आएंगे। आप देख सकते हैं ये 20 मिली एम्पेयर पे आपको ये डॉट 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 है, इसका मतलब क्या ये बताता है 20 मिली एम्पेयर पर ये मैक्सिमम करंट देता है, उसके बाद क्या है ये डल करंट देना शुरू कर देता है। तो आप देख सकते हैं सबसे ये different different type of material use करता है, उसके अनुसार उसका भी गामा कल बिल्ट इन फिल्टर अलग अलग होगा, उसके अनुसार देख सकते हैं। इंफ्रारेड गैलियम आर्सेनाइड यूज करता है, red colour, amber, yellow, green, blue, white, different different type of material, different different type of V gamma, और उसके अनुसार से different different type of colour देगा। और लेकिन 20 मिली एम्पेयर पर हमको क्या दिखा रहा है कि मैक्सिमम इंटेंसिटी देगा, ठीक है।
अब हम LED का जो अभी सबसे ज़्यादा एलसीडी पहले यूज होता था हमारा, एलसीडी सबसे ज़्यादा डिस्प्ले डिवाइस में होता है, जिसको रिप्लेस कर दिया LED, ऑलमोस्ट सब जगह रिप्लेस कर दिया गया है। तो दोनों का थोड़ा डिफरेंस देखेंगे कि आखिर ऐसा क्या खासियत था LED में कि एलसीडी को रिप्लेस कर दिया। तो पहला क्या है, LED का वर्किंग प्रिंसिपल आपको पता है, इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंस है, और इसका क्या है, डायनेमिक स्कैटरिंग ऑफ लाइट है। LED में जो पावर डिसिपेट होता है, पावर रिक्वायरमेंट की बात नहीं करें हम, पावर डिसिपेशन की बात करें, वो मिली वाट में होता है, और इसमें क्या होता है, माइक्रो वाट में। इकलौता एडवांटेज है एलसीडी का LED के ऊपर कि पावर डिसिपेशन एलसीडी में कम होता है। रिस्पॉन्स टाइम की बात करें तो फास्ट रिस्पॉन्स कौन होगा, माइक्रो सेकेंड, एलसीडी का मिली सेकेंड। ऑपरेटिंग लाइफ टाइम की बात करें तो इसका वन लाख प्लस आवर होता है, इसका फिफ्टी थाउजेंड प्लस आवर होगा। तो इसका मतलब क्या होगा, आप देखेंगे LED के बल्ब में तीन साल दो साल से ज़्यादा वारंटी देता है, लेकिन पहले नहीं देता था। उसी तरह LED टीवी में वारंटी ज़्यादा था क्योंकि उसका ऑपरेटिंग लाइफ टाइम ज़्यादा होता, ऊपर से कलर को ज़्यादा बेटर करके दिखाता है आपको LED. इस सब फायदों के कारण LED एलसीडी को रिप्लेस कर दिया। ठीक है, अब हम इसका एप्लीकेशन के बारे में जानेंगे। तो LED डिस्प्ले के रूप में, डिस्प्ले डिवाइस के रूप में यूज होता है, बल्ब में, होम या इंडस्ट्री के बल्ब में यूज होता है, मोटरसाइकिल या कार का हेडलाइट में यूज होता है, ट्रैफिक सिग्नल में इंडिकेटर या साइन दिखाने के लिए LED का यूज करते हैं, रिमोट कंट्रोल ट्रांसमीटर में यूज करते हैं। ठीक है, that's all for today. I think आपको पूरा टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा कि LED क्या होता है, LED लाइट कैसे रिलीज करता है, आर LED क्या होता है, उसके वी आई कैरेक्टरिस्टिक सब कुछ डिटेल समझ में आ गया। फिर भी आपको अगर किसी तरह का डाउट हो तो आप यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में जाके अपना डाउट पूछ सकते हैं। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।